हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू मैं चैनल आई होप आप सभी अच्छे होंगे अपने घरों में होंगे और स्वस्त होंगे आज मैं आपके लिए गयों के आटे के बने हुए मालपोई की रेस्पी ले आई हूँ इसमें मैं चीनी की चासनी का यूज नहीं करूँगी यह ब सब्सक्रेटेड कोकोनट घेलमेंट और काजू कात लिए एक कटूरी नियूं काटा फुड़ी सी पिसीछी थोजोज सांफ पिसा हुआ कि कटूरी चीनी चार चमस्ट सुजी हो मैंने मिक्स करने के लिए इसमें पानी का यूज ने करेंगे सारी चीजों को दूट से मिक्स करेंगे इससे इसका स्वाद दूगना हो जाएगा अगर आपके पास मलाई पड़ी हो तो इसे भी यूज कर सकते हैं इससे बहुत टिस्टी बनता हूँ कि मैंने गहुं काटा और सुजी को डाल दिया है मैं चीनी एट कर रहे हूं चीनी आप अपने स्वाद के अंसवार एट कर सकते हैं बहुत मीठा पसंद है तो चीनी आप बढ़ा दें इसमें डूट डाल रहे हूं इन सारी चीजों को हम दूट से ही मिक्स करेंगे इसमें मिक् अच्छा आएगा और यह हम गहुं के आटे से बना रहे हैं तो यह हल्दी भी है सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा दूट डाल कर सारी चीजों को अच्छे से पिक्स कर लें और इसकी एक बैटर के तरीके की कॉंस्टेंसी चाहिए हमको इसमें मैं मीठा सोडा या कोई भी चीज ऐसा नहीं आड़ करूंगी सब नेचुरल चीजों से यह बनेगा यह मैं कोकुनट पॉंडर डाल पही हूँ और अपने डिजारबर ड्राइफूट सारे तोड़ा सब अदाओं और काजूर आड़ कर दिया है सबको अच्छे से मिक्स कर लें पिसी इलाइची और सॉंफ को अड़ कर दिया है सॉंफ और पिसी इशन इलाइची से इसका स्वाथ बहुत ही अच्छा आता है और खुश्मूई बहुत अच्छी आती है थोड़ा सा दूद और आड़ करते हैं बहुत गाड़ा पेश नहीं बनाना है बहुत नहीं बहुत पतला बनाना है सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देना है यह देखिए इन सब चीजों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है ध्यान रहें कोई गुठली ना पढ़ने पाए सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें लंब से एक दम ना पढ़े अच्छे से मिला ले यह देखिए इसकी कंस्ट्रेंसी ऐसी मिल चाहिए हम चम्मस से टपका है तो यह नीचे गिर जाए बहुत गाड़ा भी ना हो आवाद अतला भी ना हो इस तरह की कंस्ट्रेंसी वाल्पुए के लिए बेस्ट होती है सारी चीजों का मेस करने के बार लगबगे इस तरीके का आपको दिखेगा इसको ढखकर एक घंटे के लिए रस्ट के लिए रख देते हैं तब तक यह फर्मिंट हो जाएगा यहां पर मैंने तेल गरम कर लिया है आपको यहां परमोटे तले का पैल लेना है अ क्या हैं और बहुत मृत कोुजाब देना है ज़्यादा चीचला बाद नहीं लेना है बहुत गहरी कडाइ नहीं लेने हैं है इस तरीके का चोड़ा हुआशे अचापं होगा तो आपका मलमू अच्छे से फैल कर अच्छे से फ्राई भाइए होगा किड़ाई में अच्छे से राई नहीं हो पाया है इसमें आपको बनाने में आराम रहाएगा इसको अच्छे से फैला कर गैस की फ्लीम को एक दम लोही रखेंगे और बैटर आपको थोड़ा थोड़ा ही डालना है जिससे आपके मालपुए पतले बनें बहुत ज्यादा एक बार में डाल देंगे तो आपके मालपुए जो हो मोटे मोटे बनेंगे और खाने में टेस्टी नहीं लगते हैं कि इसको बहुत दीमी आज पर तलना है बहुत तेज आज करेंगे तो अंदर से तच्चे रह जाएंगे इस तरीके से इसको तलने दीमी आज पर कि इसको आप बना कर हपते पर के लिए स्टोर करकर भी रह सकते हैं और अगर आप कमी लांग जर्नी पर जा रहा है तो इसको खाने के लिए भी आप अपने टिफिन बॉक्स में रख सकते हैं एक अपते तक यह खराब नहीं होते हैं इसको में एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है ऐसे इम नेक्स्ट वेच को भी तल लेंगे इसमें ने चीनी पहले से यह एड़ किया है तो यह ऐसे ही मीठे होंगे इसमें चासनी का यूजने करेंगे ऐसे आप किनारे करकर आप नेक्स्ट वेच भी डाल सकते हैं इस तरीके से आप इसको फ्राई करते जाएं प्रेंड्स आपको यह रेस्पी अगर अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर सेर करें प्लीज मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब का ना भूलें इसे ही बाकी को भी तल लेते हैं इसके तलते समय हमें अभी से ज्यान यह देना है कि हमें इसको बहुत ही से माश करके तलना है यह देखिए हमारे माल को रेडी हो गाए मेरी रेस्पी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर सेर करें आपके कमेंट्स बहुत मायने रखते हैं मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ तिल देन बाई स्टे ट्यून स्टे ट्यून स्टे अगरे